बच्चों, ये है रिवीजन सीरीज जिसमें हम लोग नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल के कंप्लीट सिलेबस का रिवीजन करने वाले हैं। एक लेक्चर में मैं एक चैप्टर रिवाइज आपका करवा दूंगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनकी मैं प्रैक्टिस आपको करवा दूंगा इसी लेक्चर में, यानी हर एक लेक्चर में एक एक चैप्टर की प्रैक्टिस हम लोग करते जाएंगे। और भी अधिक प्रैक्टिस आपको करना है बच्चों तो द्रोण स्कूल का ऐप आप डाउनलोड कर सकते हो। ये है हमारा द्रोण स्कूल का ऐप जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। इसमें मॉक टेस्ट की सीरीज अवेलेबल है। तो जैसे ये सैनिक का मॉक टेस्ट का सीरीज है हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में। ये नवोदय विद्यालय का मॉक टेस्ट का सीरीज है, 50 मॉक टेस्ट सीरीज navodaya vidyalaya के लिए है, 25 मॉक टेस्ट सीरीज भी है हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। इसमें कैसा आपको मॉक टेस्ट दिखेगा ये मैं दिखाता हूँ। जैसे इस तरीके से आपकी रैंकिंग दिखेगी, जब आप मॉक टेस्ट दे लोगे तो इस तरीके की रैंकिंग आपकी दिखेगी, ताकि आप एनालाइज कर पाओ कि आपका स्कोर क्या आ रहा है, आपकी रैंकिंग क्या आ रही है, आपकी स्ट्रेंथ और आपकी वीकनेसेस दिखेंगी, ताकि आप अपनी वीकनेस पे काम करके अपने आप को और इंप्रूव कर पाओ और इस exam को क्लियर कर पाओ। तो इस तरह का डैशबोर्ड दिखेगा जिसमें आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो, मोबाइल में भी कर सकते हो और डेस्कटॉप पे भी ये क्वेश्चन सारे अटेम्प्ट कर सकते हो। अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हो तो स्पेशली हमने ये क्रैश कोर्स अभी जल्द ही लॉन्च किया है, जल्द ही स्टार्ट किया है। इस क्रैश कोर्स में नवोदय विद्यालय के कंप्लीट सिलेबस को कम टाइम में हम लोग कवर करवा रहे हैं और बिल्कुल ही कम फी में। तो अगर आप एक बार कंप्लीट रिवीजन चाहते हो नवोदय विद्यालय के सिलेबस का तो इस क्रैश कोर्स में जरूर से एनरोल करें। सैनिक स्कूल के लिए सैनिक अल्फा थ्री बैच है हमारा, और नवोदय विद्यालय के लिए अगर कंप्लीट बैच चाहते हो तो अर्जुन बैच है हमारा, और इसके साथ साथ ही अर्जुन बैच के साथ साथ ये हमारा मॉडल पेपर की सीरीज है जो 50 मॉडल पेपर की सीरीज है। अगर आप 10% का डिस्काउंट चाहते हो तो exam 10 कूपन कोड का यूज कर लेना। exam 10 कूपन कोड हमारे ऐप में आप अप्लाई कर सकते हो। कैसे अप्लाई करना है बताता हूं। जो भी कोर्स खरीदना है सबसे पहले तो स्टोर सेक्शन में जाना और वो कोर्स सेलेक्ट करना। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देखोगे तो exam 10 लिखा होगा, इस पे क्लिक कर देना। तो exam 10 पे जब क्लिक करोगे तो ये प्राइस आपकी कम हो जाएगी और बाय now पे फिर क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हो। यहाँ से आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है, फिर इस रेजर पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है, तभी आप डिस्काउंट का लाभ उठा पाओगे। ध्यान रखना, रेजर पे के ऑप्शन पे क्लिक करना। उसके बाद से फिर किसी भी पेमेंट मेथड से आप पेमेंट करके इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। ठीक है, किसी भी जानकारी के लिए six two six zero three double eight three six one पे कॉल या व्हाट्सअप करके आप हमसे जानकारी ले सकते हैं किसी भी बैच के बारे में। फिलहाल अभी ये वीडियो कंप्लीट देखो, बिल्कुल भी इसके स्किप मत करना, क्योंकि इससे तुम्हारा ही फायदा होगा, रिवीजन तुम्हारा ही होगा। सो एंजॉय द लेक्चर. बच्चों, इस लेक्चर में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं square, cube and powers. Square, उसके साथ स्क्वायर रूट भी पढ़ेंगे, क्यूब के साथ क्यूब रूट भी पढ़ेंगे, एंड पावर्स का छोटा सा कॉन्सेप्ट है, यानी कि घात और घातांक वाले चैप्टर के थोड़े क्वेश्चंस करेंगे जो आपके exam के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, यानी कि इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पहले सवाल से स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले बेटा बता दूं आपको कि अगर आपने इस शीट को सॉल्व नहीं किया है तो कोर्स के अंदर, आपके क्रैश कोर्स के अंदर ये शीट है, तो डाउनलोड कर लेना एक बार, है ना, उसको सॉल्व कर लेना और उसके बाद ही ये सोल्यूशन देखना। और अगर फिर भी मान लो कि अभी तक सॉल्व नहीं किया है तो एक काम आप और कर सकते हो कि मेरे साथ साथ ही सॉल्व करना, लेकिन जैसे मैं सॉल्व करूँ ना उसके पहले तुम्हें सॉल्व करना है बेटा। ठीक है, पहले सॉल्व करके अपना आंसर लेके आओ और देखो वो आंसर मेरे सोल्यूशन से मैच कर रहा है कि नहीं। ये काम एक अच्छा काम हो सकता है, अगर आप ऐसे करोगे तब आप सक्सेस हो सकते हो इस entrance exam में। तो पहले खुद ही सॉल्व करना और अगर नहीं आता है क्वेश्चन तो मेरा सोल्यूशन देखना, ठीक है। पहला ही क्वेश्चन बड़ा सरल सीधा सा सवाल है कि अट्ठासी का वर्ग ज्ञात कीजिए। देखो कितना सिंपल सवाल है बेटा, इससे सिंपल सवाल आएगा क्या, बस रिवीजन सीरीज है तो सारी चीज़ें हम लोग रिवाइज जरूर करेंगे। तो 88 का स्क्वायर बेटा 88 इंटू एटी कर दो ना, ये तो तुम कर ही लोगे यार, इसको क्या करवाना। हाँ आठ अट्ठाईस चौंसठ हासिल छः, आठ अट्ठाईस चौंसठ और छः कितना हुआ, सत्तर हो गया। फिर आठ अट्ठाईस चौ, फिर वही बात सेवन जीरो फोर यहाँ भी हो जाएगा, तो four four seven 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 four four option हो गया डी, ठीक है। आ जाओ बेटा कम ऑन। ये वाला हमने सेकेंड क्वेश्चन जो है इसका वर्गमूल निकालना है, फाइंड द स्क्वायर रूट। अब स्क्वायर रूट बेटा हमने दो तरीके से बताए थे, आपको याद है कि नहीं बताना जरा। एक हमने बताया था फैक्टराइजेशन मेथड, फैक्टराइजेशन मेथड यानी कि गुणनखंड विधि, और दूसरा हमने बता, बताया था बेटा भाग विधि, भाग विधि यानी कि डिवीजन मेथड, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको डिवीजन मेथड से निकालेंगे, थोड़ा जल्दी निकल जाएगा। और भी एक तरीका बताता हूँ, देखो तुम्हें एक सिंपल सा तरीका बताता हूँ। जैसे देखना बेटा, लास्ट में यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे सेवन है, ठीक है। तो लास्ट के डिजिट का अगर स्क्वायर करोगे तो थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, नाइन का स्क्वायर होता है एटी वन, और वन का स्क्वायर होता है वन, सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन। अब इनमें से तुम देखो ना तो केवल इसमें यानी कि सी ऑप्शन में और बी ऑप्शन में वन आ रहा है, लास्ट डिजिट वन आ रहा है, जबकि हमारे क्वेश्चन का भी लास्ट डिजिट क्या है, वन है। इसका मतलब सी या बी में से कोई एक ऑप्शन हो सकता है। अब जरा देखना बेटा, मैं कितने कितनी एक छोटी सी ट्रिक लगा करके, दिमाग लगा करके कितने आसानी से इस क्वेश्चन का जवाब लेके आऊंगा आप सभी के सामने। देखना, जैसे मान लो ये है आपका, अब हमको पता है कि भाई सी ऑप्शन में से या बी ऑप्शन में से कोई एक होगा, ठीक है। अब एक बात और समझना, ये है आपका 81 है और ये आपका 79 है। आप 80 का स्क्वायर जानते हो कि 6400 होगा, यानी जो भी हमारा स्क्वायर रूट आएगा वो 80 से तो ज़्यादा ही होगा, क्योंकि ये 6500 और 61 है। 80 से ज़्यादा होगा तो सी वाला ऑप्शन तो 80 से कम है भाई, तो ये तो खत्म हो गया, ऑप्शन बी ही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी ट्रिक्स बेटा बहुत काम आती हैं, है ना। तो ये छोटी छोटी ट्रिक्स को आपको ज़रूर से प्रैक्टिस में लेना है, प्रैक्टिस खूब सारी इनकी करनी है, तभी आपका काम बनेगा। चलो तो यहाँ से, और लेकिन हम लोग इसको सॉल्व करेंगे बेटा अच्छे से। आंसर तो हम ला लिए, ठीक है, वो तो ला लेंगे, लेकिन इसको सॉल्व करेंगे अच्छे से। चलो भाग विधि से यानी कि डिवीजन मेथड से सॉल्व करते हैं। Six five and six one, देखना इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सिक्स फाइव सिक्स वन है ना। अब दो दो का हमने जोड़ा बना लिया, एट एट जा सिक्सटी फोर कर लिया, ठीक है, प्लस एट किया तो सिक्सटीन हो गया, और सिक्सटी फाइव में से सिक्सटी फोर घटाया तो वन आ गया, वन सिक्सटी वन, वन यहाँ रखा, वन यहाँ रखा, तो वन सिक्सटी वन खत्म, है ना। तो ये हमारा आंसर हो गया eighty one, this will be the answer option B. ठीक है बेटा, देखो सिंपल सा सवाल, root thirty six into root two two five, तो रूट थर्टी सिक्स की वैल्यू होती है छः, and root two two five की वैल्यू निकालोगे तो ये कितना होगा बोलो, फिफ्टीन होगा, क्योंकि पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, तो पंद्रह गुणे छः कितना हो जाएगा, नाइन्टी, ऑप्शन ए हो गया करेक्ट। ठीक है बेटा, यहाँ से देखो ये वाला क्वेश्चन जरा सॉल्व करो, root x by six is equal to sixteen by twelve. अब यहाँ से देखो ये बड़े आसानी से तुम कर सकते हो, कैसे, ये सिक्स टू जा ट्वेल्व, ये तो खत्म हो गया, और दो से ये काटा तो आठ, यानी कि root x is equal to eight, तो ये जो चीज़ है रूट, ये इधर जाएगा तो स्क्वायर बन जाएगा, है ना, तो x is equal to eight square, यानी कि x is equal to eight का स्क्वायर करोगे तो सिक्सटी फोर, एक्स की वैल्यू आ गई सिक्सटी फोर। ठीक है, यहाँ भी वही काम करना है बेटा, एक्स अपॉन क्या लिखा हुआ है, x upon twenty four and is equal to eight upon twelve x. अब देखो यहाँ से देखना, ये ट्वेल्व है, ये ट्वेंटी फोर है, तो टू टाइम्स कट गया, दो बार हमने काट दिया दो बार में, है ना। एक्स का इधर ले जा करके गुणा कर दो, दो का इधर ले जा करके गुणा कर दो, तो x into x is equal to eight into two, यानी एक्स स्क्वायर बराबर सोलह, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी बेटा, अंडर रूट सोलह, जो कि होता है चार के बराबर। ठीक है, तो यहाँ से हमारा आंसर आ गया फोर। ठीक, ऐसे इजी इजी सवाल होंगे बेटा, कोई बहुत भारी भरकम सवाल नहीं होंगे, है ना, बहुत आसान आसान से सवाल होंगे। देखो कुल मिलाकर के बीस क्वेश्चन इसमें है, बीस नहीं तेईस क्वेश्चन लगभग इसमें है, और उसके बाद हम लोग पावर एंड इंडिसेस से कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे, आठ दस क्वेश्चन है तो वो भी आराम से कर लेंगे। ठीक है, पूरी वीडियो आपको देखना है, पूरा करना है, पूरा करके जाना है बेटा, ऐसे बिना पूरा किए नहीं फिर exam नहीं निकलेगा। वह छोटी से छोटी संख्या बताएँ जिसे छब्बीस सौ में जोड़ने पर पूर्ण वर्ग बन जाए। ध्यान रखना, मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी आपसे ये पूछे ना बेटा कि छोटी से छोटी संख्या जिसमें जोड़ने या घटाने की बात वो करता हो ना, तो आपको लगाना है डिवीजन मेथड। बिना डिवीजन मेथड के ये क्वेश्चन नहीं बनेगा बेटा, तो भाग विधि से ही ये क्वेश्चन बनेगा। अगर आपको भाग विधि नहीं आता है तो ये क्वेश्चन नहीं बना पाओगे। कह रहा वह छोटी से छोटी संख्या बताएँ जिसे 2600 में अगर हम ऐड कर दें, जोड़ दें, तो वो पूर्ण वर्ग बन जाएगा। अब देखो 2600 में जोड़ना है, ठीक है, तो the smallest number जिसको हम लोग 2600 में जोड़ना चाहते हैं, तो हम एक काम करेंगे बेटा, 2600 का हम लोग क्या निकालेंगे, स्क्वायर रूट निकालेंगे भाग विधि से। ठीक है, अब देखो भाग विधि से जब स्क्वायर रूट निकालेंगे तो ये पेयर हमने बना दिए, जोड़े बना दिए। अब पाँच पंजे हो गया ट्वेंटी फाइव, पच्चीस हो गया, तो प्लस फाइव किया, पाँच पाँच दस हो गया, यहाँ वन डबल जीरो, ठीक है, वन डबल जीरो हुआ है। देखना ध्यान से समझना बात, यहाँ अगर हम वन रखें तो यहाँ भी वन रखना पड़ेगा, तो one into one zero one तो वन जीरो वन हो जाएगा, ठीक। ये कितना ज़्यादा है तो वन एक ज़्यादा है ना बेटा, यानी कि एक की और आवश्यकता है, तो यानी हमारा आंसर हो गया वन। इसका मतलब ये है कि अगर हम twenty six thousand, twenty six hundred में वन ऐड कर दें तो ये हो जाएगा twenty six hundred, twenty six hundred one, ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड वन, और ये एक कंप्लीट स्क्वायर है, ये एक बेटा कंप्लीट स्क्वायर है। अब मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ कैसे कह रहा हूँ भाई कि ये कंप्लीट स्क्वायर है, या फिर ये इसको आप लोग बोल सकते हो कि this is a perfect square, या तो आप इसको कंप्लीट स्क्वायर बोलो या परफेक्ट स्क्वायर बोलो, या हिंदी में आप बोलो पूर्ण वर्ग है, ठीक है, तो आप ऐसे भी बोल सकते हो। अब देखो इस, इतने कॉन्फिडेंस के साथ कैसे बोल रहा हूँ, अगर तुम 51 का स्क्वायर करोगे तो 51 इंटू फिफ्टी वन, देखो ये 51 पाँच एकम पाँच, पाँच पंजे पच्चीस, तो one zero two six zero one है कि नहीं। तो यानी कि ये 51 का जो 2601 है ना, वो 51 का स्क्वायर है। और कोई भी संख्या, किसी भी संख्या का अगर कंप्लीटली स्क्वायर रूट निकल जाता है तो समझ लो वो संख्या कंप्लीट स्क्वायर है। समझ गए बात बेटा? तो इसीलिए ये वाला जो नंबर है हमारा, ये 2600 में वन ऐड कर देंगे तो हमारा काम बन जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन है बेटा, this is important question, so you can mark it as important question and note down in your notebook. आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली नोटबुक में इसको लिख लेना है और अच्छे से ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। अगला क्वेश्चन देखो, ऐसी लघुत्तम संख्या ज्ञात करें, मतलब छोटी से छोटी संख्या, find the smallest number which when multiplied by 45 becomes a complete square. अब गुणा की बात कर रहा है, मल्टीप्लिकेशन की बात कर रहा है, तो कौन से मेथड से सॉल्व होगा बोलो? फैक्टराइजेशन मेथड से। तो 45 का अगर हम लोग निकालें, क्या स्क्वायर रूट निकालने की कोशिश करें, यानी फैक्टर्स निकालें, तो तीन पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन से काटा तो तीन पंजे पंद्रह, पाँच से काटा तो खत्म, है ना। तीन के जोड़े तो बन गए बेटा, ये तीन का साथी तो मिल गया, पांच का जोड़ा कहाँ है? तो पांच का एक और जोड़ा लाना पड़ेगा, एक और नंबर लाना पड़ेगा। तो हमारा यही पांच ही आंसर है कि अगर इसमें 45 में हम लोग पांच से गुणा कर दे तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा हमारा ए। तो मैंने आपको बताया है बेटा, लेक्चर में बताया है कि जो चीज़ छूट जाता है, यानी कि जो अकेला छूट जाता है वही हमारा आंसर हो जाता है, चाहे भाग की बात करे चाहे वो गुणा की बात करे। तो जब भी गुणा या भाग की बात करेगा कंप्लीट स्क्वायर बनाने के लिए बेटा, यानी कि परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए जब भी वो गुणा या बात की बा, भाग की बात करेगा तो आपके दिमाग में तुरंत क्लिक करना चाहिए, दिमाग की घंटे बजनी चाहिए कि क्या हमको ये मेथड लगाना है। कौन सा मेथड है ये बोलो? This is the prime prime factorization method, या फिर आप फैक्टराइजेशन मेथड कह लो, गुणनखंड विधि कह लो।
ठीक है बेटा, तो गुणनखंड विधि या फिर फैक्टराइजेशन मेथड आप लगा सकते हो। ठीक, अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये कह रहा है बेटा कि वह लघुत्तम संख्या क्या होगी जिससे 1620 में भाग देने पर पूर्ण वर्ग प्राप्त हो। पहले वाले में गुणा की बात कर रहा था, भाग की बात कर रहा है। तो अगर 1620 में बेटा भाग की बात कर रहा है तो देखना बात समझना, 1620 में भाग देने की बात कर रहा है ये। अच्छा जी, तो हम लोग क्या करेंगे, फैक्टराइजेशन मेथड लगाएंगे। तो ये 810 हुआ, दो से काटा तो 405 हुआ, तीन से काटा तो तीन एक अन्य तीन, और तीन थ्री का नौ, तीन पंजे पंद्रह हुआ, तीन से काटा तो तीन चौके बारह, तीन पंजे पंद्रह हुआ, तीन से काटा तो फिफ्टीन आ गया, फिर तीन से काटा तो फाइव आ गया, एंड फिर फाइव से काटा तो ये खत्म हो गया। अब देखना किसका किसका जोड़ा बन जा रहा है, इसके इसके दोस्त, ये सारे दोस्त इसके मिल गए। यहाँ पे हमने दो लिख दिया, यहाँ पे हमने तीन लिख दिया, यहाँ पे तीन लिख दिया, लेकिन इसका दोस्त कहाँ है बेटा, इसका दोस्त कहाँ है, इसका दोस्त है ही नहीं, इसका जोड़ा जो है इसका युग्म है ही नहीं, तो इसका जोड़ा नहीं है, यानी कि यही हमारा आंसर है, यानी कि फाइव ही हमारा आंसर है। यानी अगर 1620 में मैं पाँच से डिवीजन कर दूं, कहने का मतलब अगर पाँच को बाहर निकाल दूं तो हमारा, हमको परफेक्ट स्क्वायर नंबर एक मिल जाएगा। बात समझ रहे हो कि नहीं बेटा? तो इसीलिए हमारा आंसर क्या होगा, डी ऑप्शन। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वह छोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो तीन चार पाँच छः तथा आठ से पूर्णतः विभाजित हो, the least perfect square number which is exactly divisible by three four five six. कह रहे बेटा परफेक्ट स्क्वायर नंबर भी होना चाहिए और इनसे डिविजिबल भी होना चाहिए। तो डिविजिबल होने के लिए सबसे पहले तो अपन एलसीएम निकालेंगे ना, तीन चार पाँच छः और आठ का अगर मैं एलसीएम निकालूं तो कितना आएगा, डिविजिबल होने के लिए, विभाजित होने के लिए, और छोटी से छोटी संख्या भी हो तो हमको एचसीएफ निकालना, एलसीएम निकालना पड़ता है। ठीक बेटा, तो थ्री टू टू ज़ा फोर फाइव, तीन दो तीन छः, दो चौके आठ हो गया, फिर दो से काटा तो तीन एक पाँच तीन दो दूनी चार हो गया, फिर दो से काटा तो तीन एक पाँच तीन दो एक अन्य दो हो गया, तीन से काट दिया तो one one five one one, and फिर फाइव से काट दिया तो one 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 one, खत्म, है ना। तो एलसीएम क्या आया, दो दूना चार दूनी आठ, थ्री के चौबीस पंजे एक सौ बीस, तो L C M is equal to one twenty. L C M आ गया एक सौ बीस। बेटा एलसीएम हमारा एक सौ बीस आ गया, ठीक है। अब अगर एलसीएम एक सौ बीस आ गया तो मेरी बात समझना, कह रहा है कि पूर्ण वर्ग संख्या चाहिए, है ना, आपको पूर्ण वर्ग संख्या चाहिए, एलसीएम जबकि एक सौ बीस आया है और ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर कैसे लेके आओगे बेटा? देखो किसका किसका जोड़ा बन रहा है वो जरा देख लेते हैं। दो दो का पेयर है, है ना। अब दो तीन और पांच, इन तीनों का जोड़ा नहीं है बेटा, इन दोनों का तो है, ठीक है, इन दोनों का तो एक पेयर बन गया, यहाँ दो लिख देंगे, लेकिन बेटा इस दो का दोस्त कहाँ है, इस तीन का दोस्त कहाँ है, इस पांच का दोस्त कहाँ है, यानी हमको क्या करने की ज़रूरत है, इनके दोस्त को बुलाने की ज़रूरत है, है ना। तो यानी हम लोग क्या करेंगे, एक दो को और लेके आएंगे, एक तीन को लेके आएंगे, एक पांच को लेके आएंगे, ठीक है। इस वाले के साथ इसका दोस्ती हो जाएगा, इसके साथ इसकी दोस्ती, इसके साथ इसकी दोस्ती।
तो यानी कि हमको इनको लेके आने की ज़रूरत है तो क्या करेंगे? 120 twenty into two into three into five कर देंगे तो पाँच पंद्रह दूना तीस और बारह तीन छत्तीस सौ, ठीक है? तो थर्टी सिक्स हंड्रेड हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात समझ गए बेटा? चलो, बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, देखो, यदि root fifty is equal to seven point zero seven है तो इसकी वैल्यू पूछी जा रही है। फिफ्टी की वैल्यू पता है और इसकी वैल्यू पूछी जा रही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा, ठीक है? कैसे लगाएँगे इस क्वेश्चन को, कैसे अप्रोच करेंगे, हल कैसे करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, देखना जरा। रूट फिफ्टी को हम लोग कैसे लिख सकते हैं बेटा? रूट फिफ्टी को लिख सकते हैं हम लोग, कैसे लिख सकते हैं बताओ? अच्छा, इसकी वैल्यू पूछी जा रही है तो एक बात समझना बेटा, अगर इसकी वैल्यू पूछी जा रही है तो इसको हम और किस तरीके से लिख सकते हैं? इसको ऐसे लिख सकते हैं कि रूट फिफ्टी अपॉन फोर लिख सकते हैं, है ना? जब इसको तुम काटोगे, देखो मेरी बात समझना बेटा, जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो चार, दो दूनी चार और दो ये पच्चीस बार में, यानी कि root twenty five by four, यानी इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लोग लिख सकते हैं रूट फिफ्टी बाई फोर लिख सकते हैं, ठीक है? तो कहने का मतलब ये है बेटा कि root fifty root fifty by four की ही वैल्यू हमको निकालनी है, रूट फिफ्टी बाई फोर की ही वैल्यू हमको निकालनी है, ठीक है, क्योंकि ये इसके बराबर ही है। अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं रूट फिफ्टी और अपॉन रूट फोर लिख सकते हैं, यानी इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है। रूट फिफ्टी की वैल्यू दी हुई है, देखो सेवन पॉइंट जीरो सेवन, तो सेवन पॉइंट जीरो सेवन और रूट फोर की वैल्यू होती है टू, तो seven point zero seven upon two, इसको हमने काटा तो three point five three five, ये हो गया answer three point five three five, है ना, सी ऑप्शन। देखा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, इस तरह के क्वेश्चन, और इसमें कोई दम वम है नहीं, देखो कितनी आसानी से लग गया, बहुत आसानी से क्वेश्चन लग गया, लेकिन फिर भी तुमको मेहनत करनी पड़ी। मेहनत करने का मतलब कि कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट के पीछे मेहनत करना पड़ेगा बेटा, ज़्यादा इसमें कुछ खास है नहीं, लेकिन कॉन्सेप्ट अच्छा है, ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं है, लेकिन अगर तुमको कॉन्सेप्ट पता है तो तुम बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है। ये सवाल देखो, 800 विद्यार्थियों को वर्गाकार रूप से खड़ा करने पर 16 विद्यार्थी बच जाते हैं, तो आगे की पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या। अब 800 स्टूडेंट्स हैं, इनको स्क्वायर फॉर्मेट में खड़ा करना चाहता है एक टीचर, इसको स्क्वायर फॉर्मेट में खड़ा करना चाहता है, तो जब इस तरह से स्क्वायर रूप में खड़ा करता है तो क्या होता है, 16 स्टूडेंट्स वो बाहर रह जाते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है ऐसे क्वेश्चन में, और आपसे ये पूछा जा रहा है कि फ्रंट रो में कितने स्टूडेंट हैं, यानी यहाँ पे कितने स्टूडेंट हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। ऐसे क्वेश्चन में करना क्या है, 800 में से सबसे पहले तो 16 माइनस करो, तो 800 माइनस सिक्सटीन जब आप करोगे ना तो ये हो जाएगा 784, और 784 का स्क्वायर रूट निकाल लो, ठीक है, 784 का रूट निकालो बेटा। तो 784 का रूट क्या होगा, अट्ठाईस इसका रूट आ जाएगा। देखो कैसे, इसका 784 का रूट निकालोगे तो 28 आ जाएगा बेटा। देखो 28 इंटू ट्वेंटी एट जब मैं करूँगा तो आठ अट्ठाईस, ये देखो आठ अट्ठाईस चौंसठ हासिल चार दूना सोलह छः बाईस हो गया, और अट्ठाईस दूना छप्पन यानी कि चार आठ सात सेवन एट फोर हो जा रहा है। तो सेवन एट फोर का रूट निकालोगे तो 28 हो जाएगा, जो कि हमारा करेक्ट आंसर है, यानी कि फर्स्ट रो में 28 स्टूडेंट्स हैं। अब अगला सवाल देखो, एक किसान अपने बाग में 2209 पेड़ लगाता है। यदि प्रत्येक कतार में वह उतने ही पेड़ लगाता है जितनी कुल कतारें हैं, तो एक कतार में कितने पेड़ हैं? A farmer plants 2209 trees in his garden. If he plants as many as trees in each row as there are total number of rows, then, uh, then how many trees are there in a row? एक फार्मर इतने पेड़ जो है अपने बगीचे में लगाता है बेटा, और ये भी स्क्वायर फॉर्मेशन में लगाना चाहते हैं, मतलब जितने नंबर ऑफ रोज हैं यानी कि जितने पंक्तियाँ हैं उतने ही पेड़ एक पंक्ति में लगाना चाहता है, ऐसे ऐसे इस तरीके से, ठीक है। तो आपसे ये पूछ रहा है कि एक रो में यानी कि एक पंक्ति में कितने पेड़ हैं, एक कतार में कितने पेड़ हैं, एक लाइन में कितने पेड़ हैं। तो करना क्या है, सिंपली बेटा स्क्वायर रूट निकालना है, सारी मर्ज की एक दवा निकालना है आपको स्क्वायर रूट, ठीक है। तो 2209 का अगर स्क्वायर रूट हम लोग निकालें कौन से मेथड से, डिवीजन मेथड से, तो चार चौके ये सोलह हो गया बेटा, और प्लस चार करेंगे तो आठ, बाईस में से सोलह जा तो सिक्स ज़ीरो नाइन और ज़ीरो नाइन उतर गया है मतलब, ठीक है। और यहाँ पे देखो नौ बार में तो जाएगा नहीं, सात बार में चला जाएगा, तो सात सते उनचास, चार सात बटे छप्पन और चार साठ, तो फोर्टी सेवन हमारा आंसर आ रहा है, फोर्टी सेवन आंसर आ रहा है। ऊपर स्क्वायर रूट फोर्टी सेवन आ रहा है तो इसीलिए फोर्टी सेवन हमारा आंसर हो गया। तो एक कतार में forty seven trees are there, forty seven पेड़ हैं एक कतार में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, 600 कुर्सियों को इस प्रकार समूहों में व्यवस्थित किया जाता है कि प्रत्येक समूह में कुर्सियों की संख्या उतनी ही है जितनी समूहों की संख्या है। इस तरह व्यवस्थित करने के बाद कम से कम कितनी कुर्सियां, कुर्सियां शेष बचेंगी? 600 chair, 600 chairs are arranged in such a way that the number of chairs in, in each group is as many as the number of groups. At least how many chairs will be left after arranging this way? कह रहे बेटा जैसे बचपन में आपने वो बारात में खेला होगा ना, बारात में गेम खेला होगा कि कुर्सी के ऊपर कुर्सी रखो, फिर कुर्सी के ऊपर कुर्सी, कुर्सी के ऊपर कुर्सी, कुर्सी के ऊपर कुर्सी, ऐसे चेयर के ऊपर चेयर रखते हो नहीं, है ना बेटा, इस तरह का गेम खेलते हो नहीं, चेयर के ऊपर चेयर, ठीक है। तो इस तरह वाला गेम ये बच्चे खेल रहे हैं। कह रहे हैं कि एक ग्रुप में, मतलब एक ग्रुप में उतने ही चेयर्स हैं जितने की ग्रुप उसने बनाए हैं, ठीक है। तो इसमें भी आपको क्या करना है, वर्गमूल निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। कह रहा है अगर इस तरीके से हम करते हैं तो कितनी कुर्सियां शेष बच जाएंगी, रिमेनिंग कितनी कुर्सियां होंगी, कितनी चेयर्स रिमेनिंग बच जाएंगी। 600 टोटल कुर्सियां, देखो देखो बेटा Total is equal to total कुर्सियाँ कितनी हैं बताना, टोटल चेयर हैं 600। इसका जब तुम स्क्वायर रूट निकालोगे, कौन से मेथड से, डिवीजन मेथड से, प्राइम इसमें फैक्टराइजेशन मेथड काम नहीं करेगा, ठीक है। तो दो दूनी ये हो गया चार हो गया, प्लस टू किया तो फोर आ गया, छः में से चार गया दो, डबल जीरो उतार लिया, पाँच बार में नहीं जाएगा तो चार बार में भाग देना पड़ेगा, चार का चौवालीस में भाग दोगे तो चार चौका सोलह, चार चौका सोलह और एक सत्रह, वन सेवेंटी सिक्स, ठीक है। हम्म, चार चौका सोलह, एक सौ साठ और चार चौका सोलह, एक सौ छिहत्तर, ठीक है। यानी कि चौबीस कुर्सियाँ ये रिमेनिंग यानी कि शेष बच गई, ठीक है बेटा, चौबीस कुर्सियाँ शेष बच गई। तो यहाँ से यही हमारा आंसर हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन एक बार चेक कर लेते हैं कि उसने कितने ग्रुप्स बनाए, तो 600 माइनस ट्वेंटी फोर करोगे तो ये 576 आ, आ जाएगा। और 576 जो है बेटा, आप सभी को पता है कि ये 576 जो है किसका स्क्वायर रूट है बताओ, बोलो। 25 का 625 होता है, ऐसे याद करो, तो 24 का 576, ठीक है। 24 गुणे 24 जरा करो, देखो 24 चौके छियानवे और 24 दूना अड़तालीस, तो छः नौ आठ सत्रह के साथ हासिल पाँच सौ छिहत्तर है कि नहीं। तो यानी 576 चेयर्स का उसने यूज कर लिया और ऐसे बड़े बड़े ग्रुप बना लिए, यानी कुल मिलाकर के 24 ग्रुप इसने बनाए, इस तरीके से 24 ग्रुप बनाए और एक ग्रुप में कुल मिला के 24 चेयर्स थे। तो इस तरह से 576 चेयर्स तो यूज हो गए, लेकिन बचे कितने, 24। यही हमारा आंसर है, 24 हमारा आंसर है बेटा। यहाँ पे 24 chairs will be the correct answer. कितने चेयर्स बच जाएंगे, 24। ये देखो, एक बस में बैठे प्रत्येक यात्रियों ने उतनी ही राशि दान के रूप में दी, यहाँ पे दी होना चाहिए, जितने की बस के अंदर यात्री हैं। यदि बस चालक ने पच्चीस रुपए दान दिए, जिससे कुल मिलाकर दान की राशि बारह सौ पचास रुपये हुई, तो यात्रियों की संख्या ज्ञात कीजिए। बेटा एक बस है, है ना, एक बस है तो जिसमें बहुत सारे यात्री बैठे हैं, बहुत सारे लोग बैठे हैं और सारे लोग दान देते हैं, डोनेशन देते हैं। तो मान लो सभी लोगों ने एक्स रुपए का डोनेशन दिया, कह रहा है कि जितने यात्री हैं हर यात्री ने उतना ही डोनेशन दिया। तो मान लो एक्स यात्री हैं और हर एक यात्री ने एक्स रुपए का डोनेशन दिया, यानी कि डोनेशन मिला एक्स स्क्वायर रुपए का डोनेशन मिला, है ना, एक्स स्क्वायर रुपए का डोनेशन मिला। अब ये जो एक्स स्क्वायर रुपया था इसमें पच्चीस रुपया ड्राइवर ने भी अपनी तरफ से दे दिया, तो एक्स स्क्वायर और प्लस ट्वेंटी फाइव ये मिला करके, दोनों मिला करके बेटा X square plus twenty five मिला करके होता है कितना, बारह सौ पचास रुपये। तो दोनों जब हम लोग मिला देते हैं तब होगा ये बारह सौ पचास रुपये, है ना। तो इसको सॉल्व करोगे तो पच्चीस उधर ले जा करके माइनस कर दोगे तो X square is equal to twelve fifty minus twenty five, तो X square is equal to twelve twenty five, यानी कि एक्स की जो वैल्यू आएगी अंडर रूट ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव, ठीक है बेटा।
Under root twelve twenty five की वैल्यू कितनी होगी? ये हो जाएगी thirty five, x is equal to thirty five. तो हमारा थर्टी फाइव आंसर हो जाएगा। कह रहा है कि नंबर ऑफ पैसेंजर, बस के अंदर कितने यात्री थे, तो पैंतीस यात्री थे। अब ये मैंने डायरेक्ट थर्टी फाइव कैसे निकाल लिया, देखो एक बार thirty five into thirty five करोगे तो तीन पंजे पंद्रह, पाँच पंजे पच्चीस, एक सौ पचहत्तर और तीन थ्री का नौ, पाँच तीन पंद्रह, एक सौ पाँच, तो पाँच सात पाँच बारह, दो बारह सौ पच्चीस आ रहा है, ठीक है। मैंने डायरेक्ट थर्टी फाइव कैसे निकाल लिया, इसकी एक ट्रिक है बेटा, समझना बात। डायरेक्ट थर्टी फाइव ऐसे निकाल लिया कि मैंने ये देखा ना, देखो मैंने ये देखा ना कि कि जो थर्टी का स्क्वायर होता है वो नाइन हंड्रेड होता है और जो फोर्टी का स्क्वायर होता है वो कितना होता है, बोलो सिक्सटीन हंड्रेड होता है, जबकि ये उन दोनों के बीच का है, तो बीच का क्या होगा, थर्टी फाइव ही होगा, क्योंकि लास्ट में अगर फाइव रहेगा तभी स्क्वायर के लास्ट में फाइव आएगा, वरना फाइव नहीं आएगा, है ना, इसीलिए थर्टी फाइव हो गया। तो ये छोटे छोटे ट्रिक से आप बेटा बड़े आसानी से निकाल सकते हो। थ्री पॉइंट टू का क्यूब बेटा थ्री पॉइंट टू का तीन बार गुणा कर दो ना यार, तो three point two into three point two, अभी तो दो बार गुणा करेंगे तो पहले स्क्वायर निकालेंगे फिर क्यूब निकालेंगे, तो बत्तीस दूना चौंसठ और बत्तीस तिहाई छियानवे, तो four two one zero two four. अब इसमें भी थ्री पॉइंट टू का गुणा कर देंगे, देखो ये आया टेन पॉइंट टू फोर, इसमें भी थ्री पॉइंट टू का गुणा करेंगे तो आठ चार जीरो दो और तीन चौके बारह को दो हासिल एक, तीन दूना छः एक सात जीरो तीन करने तीन, तो आठ छः सात दो तीन। अब यहाँ पे देखना बेटा, दो एक तीन अंकों के बाद कॉमा दशमलव यानी कि thirty two point thirty two point seven six eight, यही हमारा आंसर हो जाएगा, है ना। सिंपल तीन बार गुणा करना है बेटा। आठ हजार का घनमूल, ऐसे क्वेश्चन बेटा बिल्कुल चूरन, बिल्कुल आसान से सवाल है, समझना कैसे। देखो तीन जीरो है, यानी जो हमारा आंसर आएगा उसमें सिर्फ एक जीरो आएगा, क्योंकि घनमूल कह रहा है तो क्यूब रूट में एक तिहाई हो जाता है जीरो की संख्या, और आठ का क्यूब रूट क्या होता है दो, तो आंसर आ गया ट्वेंटी। एक जीरो लगा दोगे है ना, दो के बाद एक जीरो तो ट्वेंटी। ट्वेंटी का क्यूब करके देखो, देखोगे बेटा तो twenty into twenty into twenty, दो दूनी चार दूनी आठ और तीन जीरो लगा दो, आठ हजार आ रहा है कि नहीं, है ना। तो हमारा क्यूब रूट हो जाएगा ए आंसर। ये यहाँ पे तीन लिखने का मतलब यह है कि इसका क्यूब रूट निकालना है, यानी कि इसका घनमूल निकालना है। ऊपर अगर तीन लिखा हुआ है इसका मतलब घनमूल निकालना है। 125 का घनमूल निकालोगे तो पाँच आ जाएगा बेटा। सिंपल सा सवाल है, ज़्यादा इसमें कुछ करने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। चलो जी अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, अगला सवाल देखो, ये है कि वह छोटी से छोटी संख्या बताएं जिसे 450 में जोड़ने पर पूर्ण घन बन जाए। तो ऐसे सवालों का ना क्वेश्चन से, क्वेश्चन कर रहा हूँ, ऑप्शन से आपको चेक करना है, क्योंकि घन का ऐसा कोई तरीका नहीं है डिवीजन मेथड वाला। तो what is the least number that can be added to 450 to make a perfect cube. ऐसे क्वेश्चन को हमको किससे चेक करना है बोलो, ऑप्शन से चेक करना है। ऑप्शन से चेक करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये देखें कि 450 जो है वो किसके क्यूब के नज़दीक है। अगर 6 का क्यूब करोगे तो छः छः छत्तीस, छः का दो सौ सोलह आ जाएगा।
अगर मान लो सात का क्यूब करते हो तो seven into seven forty nine, forty nine into seven सात नौ तीस साठ हासिल छः, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और छः चौंतीस, थ्री फोर्टी थ्री आ गया। मान लो दस का क्यूब तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा बेटा। अच्छा आठ का क्यूब कितना होगा? आठ अट्ठाईस चौंसठ और सिक्सटी फोर इंटू एट कितना हो जाएगा? आठ चौके बत्तीस हासिल तीन और आठ छः के अड़तालीस, तीन इक्यावन, पाँच सौ बारह। आठ का क्यूब पाँच सौ बारह, यानी पाँच सौ बारह ही हमको लेके आना है बेटा, है ना? क्योंकि सात का क्यूब तो छोटा है चार सौ पचास से, हमको जोड़ना है ना, ऐड करना है। तो 450 में कितना ऐड करना है कि 512 आ जाए, तो 62 ऐड करने पर बेटा 512 आ जाएगा, ठीक है। चलो तो इस तरीके से ऑप्शन से देख करके ऐसे क्वेश्चन आप चेक कर लोगे। ये देखो, तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी जो पूर्ण घन हो। पूर्ण घन मतलब जिसका कंप्लीटली क्यूब रूट निकलता हो, और तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या भी होनी चाहिए। नौ सौ निन्यानवे तो नहीं है बेटा, लेकिन पूर्ण घन कौन होगा जिसके फैक्टर्स में तीन तीन के ग्रुप बन जाते हो। अब देखो, इसको करने के लिए ना हम एक काम करेंगे बेटा, तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तो हमको पता है, है ना, लेकिन ये पूर्ण घन है नहीं, ये कंप्लीट स्क्वायर तो है नहीं, ठीक है। तो इसको भी ऑप्शन से ही चेक करेंगे, ठीक है बेटा। अब देखो इसको कैसे चेक करोगे, समझो तीन अंकों की संख्या नाइन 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 है, बड़ी से बड़ी संख्या है ना। अब अगर तुम दस का क्यूब करते हो तो ये हो जाएगा ten into ten into ten, यानी कि वन थाउजेंड हो जाता है। दस का क्यूब क्या हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा। यानी कि हमको चाहिए नौ का क्यूब, क्योंकि दस का क्यूब तो चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या हो गई, हमको नौ नौ का क्यूब चाहिए। तो नौ का क्यूब एटी वन इंटू नाइन, तो नाइन नौ, नौ अट्ठे बहत्तर, सेवन टू नाइन, यानी सेवन टू नाइन हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या जो पूर्ण घन हो, तो चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या जो पूर्ण घन हो वो तो बेटा एक हजार ही है। जो चार अंकों की स्मॉलेस्ट नंबर है ना, छोटी से छोटी संख्या, वो खुद ही एक परफेक्ट क्यूब है। देखो, क्योंकि टेन का क्यूब क्या होता है, एक हजार होता है, है ना। वह छोटी से छोटी संख्या जिसे 108 से गुना करने पर प्राप्त परिणाम पूर्ण घन हो, the smallest number which when multiplied by 108 gives a perfect cube. Smallest number जिसको 108 से गुणा करें तो पूर्ण घन मिल जाए। अच्छा जी, तो 108 का आप फैक्टराइजेशन मेथड से निकालोगे फैक्टर्स। तो यहाँ पे देखो, दो से काटा 54, दो से काटा सत्ताईस दूना चौवन, तीन से काटा तीन नौ सत्ताईस, तीन से काटा थ्री थ्री नाइन, तीन से काटा वन। अब देखो इन तीनों का तो बेटा तीन का तीन का पेयर नहीं, तीन का ग्रुप बन जा रहा है, लेकिन इन दोनों का सिर्फ दो ही लोग हैं ना, एक दोस्त को ले आना पड़ेगा, है ना। तो एक दो की और जरूरत है और यही हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि क्यूब में हमेशा हम क्या करते हैं, तीन तीन का ग्रुप बनाते हैं। तो एक दो को और लाना है बेटा, एक ठोर अगर हमारे पास दो आ जाए तो समझ लो हमारा काम बन जाएगा। तो ऑप्शन ए हो गया।
वह छोटी से छोटी संख्या जिससे छह सौ छियासी को भाग करने पर प्राप्त परिणाम पूर्ण घन हो। इसमें भी वही चीज करना है बेटा, भाग करने की बात कर रहा है ना, तो 686 का फैक्टराइजेशन मेथड से निकाल दो फैक्टर्स। तो दो तीन छः, दो चौका आठ, दो तीन छः, तीन तीन छः, चार दस। अब तीन से तो कटेगा नहीं बेटा, तीन से तो कटेगा नहीं, है ना, दो से भी नहीं कटेगा, सात से कटेगा क्या, सात पंजे पैंतीस, सात नौ, सात से कट जाएगा बेटा। तो ये सात चौके अट्ठाईस और सात नौ तिरसठ, फिर सात सत्ते उनचास, फिर सात से कट गया तो फिर, फिर सात एक अन्य सात, ये खत्म हो गया। देखो बेटा सात का तो ग्रुप बन जा रहा है, तीन तीन का ग्रुप बनाना होता है ना, तो सात का ग्रुप बन जा रहा है, लेकिन दो का कोई ग्रुप नहीं बन रहा है, तो इसको हटा ही दे बेटा, यही राह का रोड़ा है, इसको अगर हमने हटा दिया तो हमारा काम बन जाएगा। यानी हमारा आंसर क्या है, दो। अगर हम दो से भाग कर दें इसमें तो प्राप्त परिणाम पूर्ण घन होगा, कंप्लीट क्यूब होगा। इसको देखो, ये वाला, ये वाला सवाल बेटा आसान सवाल है। दो का क्यूब करोगे आठ आ गया, तीन का क्यूब करोगे ट्वेंटी सेवन आ गया, चार का क्यूब करोगे चार चौका सोलह चौका चौंसठ आ गया। सबको जोड़ लो आपस में, कितना हुआ, आठ सात पंद्रह और चार उन्नीस को नौ हासिल एक छः दो आठ एक नौ, निन्यानवे हमारा आंसर आ गया। कर लोगे? चलो चलो बेटा, तो इस तरीके से हमने 23 क्वेश्चन जो है कर लिए क्यूब एंड क्यूब रूट के, क्यूब स्क्वायर और क्यूब रूट और स्क्वायर रूट, ठीक है, स्क्वायर स्क्वायर रूट क्यूब और क्यूब रूट, इसके हमने 23 क्वेश्चन मिला जुला के कर लिए, जो बहुत अच्छे बहुत इंपॉर्टेंट सवाल थे। अब पावर एंड इंडिसेस के कुछ क्वेश्चंस हम लोग करने वाले हैं। देखो बेटा कुछ क्वेश्चंस पावर एंड इंडिसेस के करने वाले हैं, ज़्यादा इसमें है नहीं तो यानी कि थोड़ा बहुत करके निकलेंगे। किसी पे भी पावर जीरो होता है तो मैंने आपको क्या बोला है, चाहे कोई भी संख्या हो, अगर जीरो पावर हो इस तरीके से तो उसकी वैल्यू होती है वन, ठीक है। अगला सवाल देखो, ये पावर माइनस दो का मतलब क्या है कि अगर मान लो ten to the power minus दो लिखा हुआ है, यानी कि हम इसको लिख सकते हैं one by ten to the power two, यानी कि वन बाई हंड्रेड, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो वन, ये आंसर हो गया। इसको देखो, इसको सरल करना है ना, वैसे ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप स्किप भी कर सकते हो पावर इंडिसेस को, लेकिन थोड़ा बहुत पढ़ लोगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। इसका स्क्वायर करना है तो वन का भी स्क्वायर हो जाएगा, फोर का भी स्क्वायर हो जाएगा, तो वन बाई सिक्सटीन हो जाएगा आंसर, ठीक है। ये देखो चार पे तीन पावर, तो चार चौके सोलह चौके चौंसठ, चार पे दो पावर तो चार चौके सोलह, चार पे तीन पावर तो इंटू सिक्सटी फोर। एक मिनट, ये प्लस है बीच में बेटा, ये बीच में प्लस है, रुकना, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो सिक्सटी फोर और ये आ गया सिक्सटीन, ये हो गया इंटू सिक्सटी फोर। तो देखो ये जो है, यहाँ से अगर मैं सिक्सटी फोर को कॉमन ले लूँ तो सिक्सटी फोर यहाँ पे वन और प्लस सिक्सटीन, ठीक है। तो सिक्सटी फोर इंटू सेवनटीन ये हो जाएगा सत्रह चौका अड़सठ हासिल छः, सत्रह छः का एक सौ दो और छः एक सौ आठ, तो वन जीरो एट एट हमारा आंसर हो गया डी।
कह रहा है इसका एलसीएम बताओ। अब देखो बेटा एलसीएम निकालने के लिए बेस देखो सेम है, सेम बेस है, तो अगर सेम बेस हो तो जिसका पावर सबसे ज़्यादा वही हमारा एलसीएम। तीन पे पावर सबसे ज़्यादा है ना, तीन पे पाँच वाला पावर, जबकि ये चार है, ये तीन है, ये दो है, तो three to the power five ये सबसे बड़ा है, यानी कि एलसीएम हमारा क्या हो जाएगा, three to the power five answer भी हो जाएगा। जिस पे पावर सबसे बड़ा वो एलसीएम। उसी तरीके से इसमें देखो, इसमें माइनस पावर है तो माइनस में जो सबसे छोटा दिखता है वो सबसे बड़ा होता है, तो हमारा एलसीएम क्या हो जाएगा, seven to the power minus two, क्योंकि एक्चुअल में ये सबसे बड़ा है, भले सबसे छोटा दिख रहा है लेकिन माइनस पावर है। तो मैंने क्या बताया है आपको, जब भी माइनस नंबर्स रहे बेटा ना, वो छोटा दिखे, दिखते छोटे हैं लेकिन होते बड़े हैं, समझे ये, इसलिए बेटा ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, समझो। अगला क्वेश्चन देखो, अनसुईया के दो हरे जियो नावक के तीर और देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। तो मैंने ये छोटे हैं लेकिन बड़े होते हैं बेटा, एक्चुअल में दिख छोटे रहे हैं। इनका एचसीएफ बताना है। देखो सेम बेस सेम है बेटा, बेस सेम है, पावर अलग अलग है, पावर अलग अलग है। बारह पे पावर चार, ट्वेल्व पे power six, twelve to the power ten, twelve to the power twelve. तो जब एचसीएफ निकालना हो तो छोटे पावर को चुनेंगे, यानी कि हमारा एचसीएफ क्या होगा, twelve to the power four, ठीक है। इसमें भी छोटा पावर कौन सा है, five to the power minus five, sorry five to the power minus seven. ये बड़ा दिख रहा है लेकिन है एक्चुअल में सबसे छोटा, तो five to the power minus seven, ठीक है। आ जाओ, ये कह रहा है इसके कुल कितने अभाज्य गुणनखंड हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या करते हैं बेटा, ध्यान से समझना। सबसे पहले तो ये जो बेस है ना आपका, जैसे दो चार पाँच, इस बेस को क्या करते हैं, प्राइम में चेंज करते हैं। तो two to the power four, two prime number है, फोर एक प्राइम नंबर नहीं है, तो फोर को लिखेंगे टू इंटू टू और इस पे पावर आठ, आठ पावर हो गया, into five to the power twelve. ये कैसे लिखा जा सकता है, two to the power four into ये आठ पावर इस पर आ जाएगा, इस पर भी आ जाएगा, तो two to the power eight into two to the power eight into five to the power twelve. अब सभी पावर को ऐड कर लेंगे, four plus eight plus eight plus twelve, तो four plus eight plus eight plus twelve, बारह आठ बीस और आठ चार बारह, बीस और बारह थर्टी टू, बत्तीस, ऑप्शन डी हो गया करेक्ट, ठीक है। इसमें देखो, इसमें कह रहा है इसका एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम में हमेशा एक बात याद रखना बेटा कि सबसे बड़े पावर को ही काउंट करते हैं, छोटे पावर को हटा देते हैं। तो देखो बेस समान है सब में, यहाँ भी दो तीन ग्यारह तेरह है, दो तीन ग्यारह तेरह है, दो तीन ग्यारह तेरह है, सभी में बेस सेम है। जब बेस सेम हो तो बड़े पावर को लेना है, दो पे पावर पाँच है, दो पे पावर तीन है, दो पे पावर सात है, किसको लेंगे, दो पे पावर सात को लेंगे, ठीक है। इंटू तीन पे पावर दो है, तीन पे पावर सात है, तीन पे पावर चार है, किसको लेंगे, तीन पे पावर सात को लेंगे। इंटू इलेवन पे पावर टू, इलेवन पे पावर थ्री और इलेवन पे पावर फाइव, तो किसको लेंगे, इलेवन पे पावर फाइव को लेंगे। बड़ी पावर को हमेशा लेंगे। तेरह पे पावर पाँच है, थर्टीन पे पावर सिक्स है, थर्टीन पे पावर थ्री है, तो किसको लेंगे, थर्टीन पे पावर सिक्स को लेंगे, तो थर्टीन पे पावर सिक्स को लेंगे। ये हमारा क्या हो गया बेटा, एल सी एम हो गया।
है ना। हमेशा हमेशा याद रखना एलसीएम में बड़े पावर्स को लेते हैं, तो two power seven, three power seven, eleven to the power five और thirteen to the power six, option D correct हो गया। इसका बेटा एच सी एफ निकालना है, मसा निकालना है, तो ध्यान रखना जब भी एलसीएम निकालते हैं हम लोग, एक चीज नोट करके रख लो बेटा, जब भी एलसीएम नि-, निकालते हैं तो हम हमेशा बड़े पावर्स लेते हैं, और जब भी हम लोग एचसीएफ निकालते हैं तो हम लोग हमेशा छोटे पावर्स लेते हैं। तो ये तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है बेटा क्या निकाल रहे हो, ठीक है। तो एचसीएफ यहाँ पे हम लोग निकालना है हम लोगों को, तो छोटे पावर्स को लेना है। देखो बेस सेम है, दो तीन पाँच सात, two three five seven, two three five seven, तो बेस सेम होगा तभी ये रूल काम करेगा। छोटे पावर्स मतलब दो पे पावर तीन है, दो पे पावर पाँच है, दो पे पावर चार है, तो ये छोटा पावर है तो टू पे पावर थ्री ले लिया, इंटू तीन पे पावर दो है, तीन पे पावर चार है, तीन पे पावर छः है, तो ये छोटा पावर है, थ्री पे पावर टू, फाइव पे पावर टू है, फाइव पे पावर सेवन है, फाइव पे पावर फोर है, तो फाइव पे पावर टू ये छोटा पावर है, तो फाइव पे पावर टू, सेवन पे पावर वन है, कुछ नहीं मतलब वन पावर है, ठीक है, सेवन पे पावर वन है, सेवन पे पावर थ्री है, सेवन पावर टू है, छोटा पावर सेवन पावर वन, तो इंटू सेवन, तो ये हमारा आंसर हो गया। एच सी एफ क्या हो गया, देखो एच सी एफ निकालना है, मसा निकालना है, तो टू पे पावर थ्री, थ्री पे power two, five power two, seven power two, two पे पावर थ्री, थ्री पे power two, five power two और सेवन पावर वन है, मतलब सेवन मतलब अकेला है सेवन, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया बेटा, आंसर सी, ठीक। तो इस तरीके से आप ध्यान रखना, ये चीज ध्यान रखोगे ना तुम्हारा काम बन जाएगा। क्या मैंने लिखा है, एलसीएम में हमेशा बड़े पावर्स को लेते हैं और एचसीएफ में हमेशा छोटे पावर को, पावर को लेते हैं। एलसीएम मतलब बड़ा पावर, एचसीएफ मतलब छोटा पावर। सिंपल बात इतनी है बेटा। अगर ये काम कर गया, समझ लो ये ट्रिक काम कर गया, मतलब ये अगर तुमने सॉल्व चीज समझ ली, कॉन्सेप्ट समझ लिया, तो तुम्हारा काम बन जाएगा, वरना फिर दिक्कत आएगी। तो ये सारे कॉन्सेप्ट समझते चलना, एक एक करके, कोई भी कॉन्सेप्ट छोड़ना नहीं है, एक एक करके सभी कॉन्सेप्ट को आपको समझ लेना है, ठीक है बेटा। चलो I hope कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। बाकी सारा कुछ सॉल्व कर ले, करते रहना, जितना मैं शीट दे रहा हूँ आप सभी को ये सब कुछ सॉल्व कर लेना बेटा, जितने मैं दे रहा हूँ ना ये सारे ही इंपॉर्टेंट शीट हैं, समझे। ये सारे रिवीजन टाइम के क्वेश्चन हैं, यानी कि रिवीजन में इनको तो रिवाइज करना ही करना है, बाकी तो टाइम बचे तो और करोगे ही करोगे, लेकिन जितने मैं कम से कम करा रहा हूँ minimum, this is the bare minimum, ये तो रिक्वायर्ड ही है, इनको तो करना ही है, ठीक। चलो बेटा, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये शीट समझ में आई होगी, सोल्यूशन समझ में आया होगा, एक एक कॉन्सेप्ट बहुत ही बढ़िया से कंठस्थ हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए शीट सॉल्व करते रहो बेटा, मेहनत करते रहो।